हेलो एवरीवन, EAD परिवार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मैं आर के रमन एक बार फिर से आप लोगों के लिए एक छोटी सी वीडियो, एक बहुत ही महत्वपूर्ण वैकेंसी की डिटेल के लिए लेकर आया हूं। और मैं अपने साथ में जुड़े हुए हर एक विद्यार्थियों को हर एक वैकेंसी से अपडेट रखने की एक छोटी सी कोशिश करता रहता हूं। तो आप लोगों को बता दूं, एक अच्छी खबर ये है, जो नॉन टेक की तैयारी विद्यार्थी करते रहते हैं तो उन सभी के लिए एसएससी ने सीएचएसएल के लिए वैकेंसी निकाली है, यानी कि कंबाइंड हायर सेकेंडरी जो टेंथ प्लस टू वालों के लिए है, लेवल एग्जामिनेशन 2021। तो ये नोटिस <clears throat> 1 फरवरी से यहाँ पर फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है। तो 1 फरवरी से 7 मार्च इस फॉर्म के लिए डेट रखी गई है। आप लोगों को बता दूं, लास्ट डेट यहाँ पर जो दी गई है वो दी गई है 8/3/2022 ऑनलाइन फीस पेमेंट करने की, यानी कि आप फॉर्म भर सकते हैं 7 मार्च 2022 और उसकी फीस जमा करवा सकते हैं 8 तारीख तक। उसके बाद में offline last date and time for generation of offline challan के लिए अगर आप ऑफलाइन माध्यम से, बैंक के माध्यम से आप फीस जमा करना चाहते हैं तो 9 मार्च तक आप चालान निकलवा सकते हैं और 10 मार्च तक आप फीस पे कर सकते हैं। Date of window for application form correction and online payment of correction charges. आपको बता दूं, अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई दिक्कत है, कोई समस्या है, तो 11 मार्च से 15 मार्च तक विंडो ओपन रहेगी, आप उसे करेक्ट कर सकते हैं। अगर देखा जाए तो schedule of computer based examination tier 1 के लिए यहाँ पर दिया है मई 2022। तो आपके पास में तैयारी करने के लिए अभी फरवरी, मार्च, अप्रैल अवेलेबल है। सीबीटी 2 के लिए बाद में आएगा। ये यहाँ पर पे स्केल दिया है, जो लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी या जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट 19,900 से 63,200 ये बेसिक पे है। पीए पोस्टल असिस्टेंट के लिए या सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए जो लेवल है 25,500 से 81,100 रुपये तक। डाटा एंट्री ऑपरेटर डीईओ 25,500 से 81,100 रुपये तक। Data entry operator grade A pay level, तो ये भी सेम दिया है। वैकेंसीज की बात करें तो vacancies will be determined in due course. Updated vacancy position will be upload on the website of the commission. आप यहां जाकर कैंडिडेट कॉर्नर पर जाकर टेंटेटिव वैकेंसी की जो डिटेल है S S C dot nic dot in पर आपको मिल जाएगी। रिजर्वेशन को देखा जाए तो reservation for the schedule caste, schedule tribe, other backward यानी ओबीसी, साथ में ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन ex serviceman, personal with disabilities, वो सब हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग, यानी जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के रिजर्वेशन के नॉर्म्स है, ये सब यहाँ पर लागू है। यहाँ पर देखिए ये कुछ दिया है, फंक्शनल रिक्रूटमेंट और suitable category for benchmark disability. तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ये सब अलग-अलग से कैटेगरी उन लोगों के लिए स्पेसिफाई की गई है जो हैंडीकैप है, यानी कि जिनमें कुछ ना कुछ अपना दिक्कत है, जिन्हें <clears throat> उनके लिए अलग-अलग ये कैटेगरी मार्क की गई है और इनकी नीचे ये फुल फॉर्म भी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर only male candidate are eligible for the post in the border road organisation, BRO में सिर्फ और सिर्फ जो एलिजिबल है वो रहेंगे सिर्फ मेल कैंडिडेट, यहाँ फीमेल कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है। नेशनल सिटीजनशिप, तो यहाँ पर आपको बता दूं citizen of India, a subject of Nepal, Bhutan, तिब्बती रिफ्यूजी, ये सब लोग फॉर्म अपना भर सकते हैं। ये याद रखिए, person of Indian origin who has migrated, जो माइग्रेट हुए हैं पाकिस्तान से, बर्मा से, श्रीलंका से, ईस्ट अफ्रीकन कंट्री से, जैसे कि Kenya, Uganda, United Republic of Tanzania, जिसे पहले तंजानिया झांझीबार के नाम से जाना गया है, Zambia, Malawi, Zaire, Ethiopia and Vietnam with the intention of permanently settling in India, यानी कि जो इन कंट्रियों से माइग्रेट हुए इंडिया में वो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाइए, देखिए यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया है, एज लिमिट जो दी है वो 18 से 27 साल तक है। कब के लिए कैलकुलेट कब किया जाएगा, माना जाएगा 1/1/2022 को। आधार किसे माना गया जाएगा, 1/1/2022 को। और कैंडिडेट बोर्न नॉट बिफोर, पहले 2/1 कितने से 1995 है, नॉट लेटर देन 1/1/2004 आर एलिजिबल टू अप्लाई, यानी कि इससे पहले वो ओवर एज है और इससे बाद वाले वो अंडर एज है। एस सी एस टी के लिए अपर एज रिलैक्सेशन दिया है, याद रखिए लोअर एज रिलैक्सेशन नहीं, कभी आपको लगे 18 से किसी ने 12वीं 16 साल में कर ली तो वो भर लेगा, नहीं, वो अपर एज रिलैक्सेशन दिया गया है। कितना, 5 साल का। ओबीसी के लिए 3 साल, पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व्ड 10 साल, पीडब्ल्यूडी ओबीसी 13 साल, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी 15 साल, एक्स सर्विसमैन के लिए 3 year after deduction of the military service retained from the actual age as on closing date of receipt of online application. तो डिफेंस ये अलग-अलग कुछ क्राइटेरिया है।
ये अलग-अलग कुछ परिभाषाएं दी गई है, अलग-अलग कुछ डेफिनेशन दी गई है, अलग-अलग। यहाँ पर याद रखिए, अगर कोई क्लेम कर रहा है तो उसे अपना प्रॉपर सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, ये इसने लिख दिया है। अब आ जाइए essential education qualification as on 7 मार्च 2022, यानी कि 7 मार्च 2022 तक जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो आपको प्राप्त करनी है। For L D C, J S A, P A, S A D O except D O in C and A G, candidate must pass 12th standard और equivalent examination from a recognised board और यूनिवर्सिटी। तो इस डेट तक आपको 12वीं पास हो जाना चाहिए। For data entry operator in the office of controller and auditor general of India, 12th standard pass in science stream with mathematics as a subject from a recognised board और इक्विवेलेंट। इनके लिए सिर्फ आपको 12वीं पास होना है, कोई भी सब्जेक्ट की बाध्यता यहां पर नहीं है। लेकिन यदि आप इस पोस्ट के लिए डीओ ग्रेड ए के लिए अप्लाई कर रहे हो, भी कहां, कंट्रोलर, कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया के ऑफिस में, तो आपको साइंस से पास करना है और मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट होना जरूरी है। The candidate must possess essential qualification on और before the closing date for receipt of online application, यानी कि 7/3/2022 से पहले आपको 12th पास होना जरूरी है। चलिए जी, हाउ टू अप्लाई, आपको ये वेबसाइट ओपन करनी है S S C dot nic dot in. इसके बाद देखिए, in the online application form candidate are required to upload the scanned colour passport size photograph in JPG format. आप जिस फोटो को अपलोड करेंगे वो 20 केबी से 50 केबी के बीच में हो। The photograph should not be more than 3 month, 3 महीने से पहले का नहीं होना चाहिए। जब एग्जाम के लिए आपने ये फॉर्म आया है, यानी कि 1 फरवरी से 3 महीना पहला पुराना फोटो नहीं लगाएंगे। और यहाँ पर देखिए डायमेंशन दी गई है, डायमेंशन विड्थ 3.5 सेंटीमीटर और हाइट 4.5 सेंटीमीटर ये रखना है। साथ में कुछ बच्चे ऐसे हीरो बनते हैं कि कैप पहन लिया, चश्मा पहन लिया, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। If the proper photograph is not upload by the candidate, his candidature will be cancelled. अगर प्रॉपर फोटोग्राफ नहीं करेंगे तो भैया ये कैंसिल होने का चांस है। Last date and time for submission of online application कितना मेंशन है, 7/3/2022। तो इससे पहले ही अपना फॉर्म को फिल कर लीजिएगा।
ये फीस है, सौ रुपये दिए हैं। अच्छा, वुमेन कैंडिडेट के लिए, एसटी कैंडिडेट के लिए, एससी कैंडिडेट के लिए, पीडब्ल्यूडी यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटीज के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए कोई फीस यहाँ पर नहीं रखी गई है। ये याद रखिए। Fee can be paid online through BHIM UPI से pay, net banking by using Visa, Master, Maestro, RuPay, credit और डेबिट कार्ड, और in cash at SBI branch by generating SBI challan. आप इन माध्यम से भी फीस पे कर सकते हैं, साथ ही जनरेट कर सकते हैं चालान को और एसबीआई में जाकर आप फॉर्म को यानी कि फीस को जमा कर सकते हैं। ऑनलाइन फीस की हमने पहले भी बात की थी, चालान वगैरह की, यहां भी इसी को अपना एक्सप्लेन किया गया है। करेक्शन के लिए ग्यारह तीन दो हज़ार बाईस से पंद्रह तीन के लिए अपना ये करेक्शन के लिए ओपन हो जाएगा। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, तो एग्जामिनेशन तो बहुत है इसमें, जैसे सेंट्रल रीजन के लिए अलग-अलग से हैं, ईस्टर्न के लिए हैं, तो सेंटर की कोई दिक्कत नहीं है, खूब है सेंटर तो कोई टेंशन नहीं है, सेंटर कोई टेंशन नहीं है। Scheme of examination, the examination will consist of computer based examination यानी टीयर वन। ये जरूरी है यहां पर कि देखिए दिया है टीयर वन और डिस्क्रिप्टिव पेपर रहेगा आपका टीयर टू और skill test, typing test tier three. ये सब में लागू नहीं है, कुछ में लागू है। In the question paper wherever necessary the metric system of weightage, weight and measure will be used. Metric system को यूज किया जाएगा। The date of examination indicated in the notice are tentative. जो डेट दी है वो टेंटेटिव डेट है, वो चेंज हो सकती है। चलिए जी, ये, ये कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ ये देखने को मिल जाएगा आपको, बड़े कमाल का इसका स्कीम रहता है ये। तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन यानी टीयर वन, सब्जेक्ट जरूरी नहीं है कि सीक्वेंस में आए, यहां पर पहले ही मेंशन है, जरूरी नहीं है कि सीक्वेंस में आए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस और मैक्सिमम मार्क्स ये दिए हैं, और जो ड्यूरेशन दिया है वो दिया है सिक्सटी मिनट, और अगर <clears throat> अस्सी मिनट दिया गया है जो फिजिकल हैंडीकैप है उनके लिए ये अस्सी यानी ट्वेंटी मिनट एक्स्ट्रा है, लेकिन उसके लिए एक क्राइटेरिया है वो उसमें मेंशन किया गया है। आगे बढ़िए, यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज जो बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए वो पच्चीस सवाल आएंगे, कितने के हैं, पचास नंबर के। जनरल इंटेलिजेंस है यानी रीजनिंग हो गई, ये एप्टी है, और बेसिक अर्थमेटिक स्किल्स पच्चीस और ये जनरल अवेयरनेस वो भी पच्चीस। तो कुल मिलाकर यहाँ पर हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे आपके, कुल मिलाकर यहाँ हंड्रेड और जो रहेंगे आपके टू हंड्रेड मार्क्स के। कितने के रहेंगे? 200 मार्क्स के रहेंगे। The tier 1 examination will consist of objective type multiple choice question only. इसमें क्या देखने को मिलेगा आपको? सिर्फ मल्टीपल टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेंगे टीयर 1 में। अब आ जाते हैं देखिए टीयर 2। अब नेक्स्ट आ जाते हैं टीयर 2। There will be negative marking, तो negative marking 0.5 marks for each wrong question, क्योंकि 2 नंबर का एक सवाल है तो यहां पर 1/4 नेगेटिव मार्किंग है। फिर यह भी याद रखिएगा कि पेपर आपका हिंदी और इंग्लिश वो दोनों में आ जाएगा। अब चलिए, marks scored by candidate in computer based examination will be normalised by using the formula published by the commission. इस नोटिस में एक फॉर्मूला दिया गया है नॉर्मलाइजेशन का, इसी के माध्यम से नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। <clears throat> इसी पर नॉर्मलाइजेशन के बाद फाइनल मेरिट और कट ऑफ बनेगा। यहां आ जाइए, देखिए tentative answer key of the computer based examination will be placed on the website of the commission after the examination. Tentative answer key आ जाएगी, आपको कोई दिक्कत होती है आप इसमें ऑब्जेक्शन डालेंगे। If any within the time limit given by the commission on payment of rupees per question, एक सवाल पर ऑब्जेक्शन डालने के लिए आपको कीमत चुकानी पड़ेगी 100 रुपया। Any representation regarding the answer key received through the online modality within the time limit fixed by the commission at the time of uploading of the answer key will be, उसको स्क्रूटनी किया जाएगा, देखा जाएगा, उसके बाद उसको फाइनल किया जाएगा। लेकिन यहाँ 100 रुपये चार्ज पड़ेगा एक सवाल पर ऑब्जेक्शन के लिए। यहां पर आ जाइए जरा, इंग्लिश लैंग्वेज का सिलेबस दिया है, spot the error, fill in the blank, synonymous दिया है, होमोनिमस दिया है, एंटोनिमस दिया है, स्पेलिंग डिटेक्शन, ये पूरा सिलेबस इसने मेंशन किया है। जैसे जनरल इंटेलिजेंस में है तो पूरा सिलेबस दे दिया है, एप्टी में पूरा सिलेबस ये मेंशन किया गया है, जनरल अवेयरनेस में यहाँ पर पूरा सिलेबस दिया गया है। आगे बढ़िए, देखिए टायर जो 2 है वो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। Tier 2 paper will be descriptive paper of 100 marks in a pen and paper mode. The duration of descriptive paper will be for 1 hour, for be 1 hour और 20 एक्स्ट्रा। मैंने बताया था आपको जो इस पैराग्राफ में जिन्हें कुछ ना कुछ दिक्कत है फिजिकल हैंडीकैप कैटेगरी में आते हैं। The paper will be comprise of writing essay, letter, application और प्रिसाइज। राइटिंग एसे, लेटर, एप्लीकेशन या प्रिसाइज, ये सिर्फ लिखने वाला पूरा पेपर मिलेगा। The minimum qualifying marks in tier 2 would be 33%। इसमें क्वालिफाई करने के लिए 33% होना जरूरी है। The paper will have to be written either in Hindi और इंग्लिश, किसी में भी आप लिख सकते हो। Written in Hindi and part in English will be awarded 0 marks. Part आप समझिए, part paper written in Hindi and part in English, आधा पेपर कोई हिंदी में लिखेगा आधा इंग्लिश में लिखेगा तो उसको 0 नंबर दिया जाएगा। ये भी पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर।
बाकी ये आ जाइए, देखिए टीयर थ्री है जो स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट है, तो ये सबके लिए, सब पोस्ट के लिए नहीं है, उसने नीचे मेंशन कर दिया है फॉर डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए ये सब अलग से मांगा है। L D C, J C A, postal assistant, sorting assistant के लिए ये इसने अलग से टाइपिंग क्राइटेरिया है। तो यहाँ पर सबके लिए एक जैसा क्राइटेरिया नहीं है, किसी के लिए अलग है, नीचे पोस्ट के लिए अलग ये क्राइटेरिया दिया गया है। एडमिशन टू द एग्जामिनेशन, तो ये तो खैर बाद की चीज़ें हो गई, पहले तो अपना फॉर्म को फिल कर लीजिए। ये सब डिटेल बहुत सही से देंगे, आधार कार्ड, वोटर आईडी, ये सब डिटेल जो भी मांगेगा वो डिटेल अपनी प्रॉपर देंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में इन्हीं डिटेल के आधार पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। ये सब अपना इसने पहले से ही अपना लिखा है। Post preference, the examination is being held for multiple post for various ministerial departments office, detailed option for various post. ये इसमें आपको पोस्ट प्रेफरेंस पूछेगा, उसी के आधार पर अपना देखेगा भाई। Mode of selection, candidate will be shortlist for tier 2 examination on the basis of their performance in tier 1 examination. तो टीयर 1 की परफॉर्मेंस के आधार पर टीयर 2 और normalise score of candidate will be used determine merit and for final selection. तो ये सब चीज़ें अपना, ये सब डिटेल है और अपना पढ़ाई पर लग जाइए, एक बढ़िया समय है और इसमें 7 मार्च लास्ट डेट दी गई है, तो उसका वेट मत करिए। जिन लोगों ने ट्वेल्थ किया है या 7 मार्च से पहले पास कर लेंगे, ये इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। Thank you and all the very best.